हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं CSJMU Kanpur university की तरफ से एक नई नोटिस जारी हुई है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे न्यूज़पेपर की कटिंग भी है कि ABC ID के कारण हजारों छात्रों का परिणाम अटका। अब इसमें किसकी गलती है? इसमें छात्रों की कोई भी गलती नहीं है। ज़रूरी नोटिस यहाँ पर आ चुकी है। रिजल्ट अपडेट को लेकर सभी छात्र ध्यान दें। ABC ID problem solve, इस वीडियो में जो आपको प्रॉब्लम आ रही है इसके बारे में सारी डिस्कस करेंगे। आज की ये डेट है, टुडे अपडेट है, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हर बार बोलता हूँ कानपुर यूनिवर्सिटी की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टेलीग्राम पे सबसे पहले अपडेट मिलती है। कोई भी जानकारी हो उसके बाद ही मैं वीडियो बनाता हूं। और सब्सक्राइब करेंगे तो बगल में आपको एक घंटे का ऑप्शन आएगा, तो उसे बेल आइकन पे आल पे Click कर देना। इससे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी। और एक बात और ज़रूरी है, यहाँ पर हम बता देता हूँ, यहाँ पर स्क्रीनशॉट आप लोग देख सकते हैं, बहुत सारे बच्चे comment कर रहे हैं डिटेंड प्रॉब्लम को लेकर। तो अपना रिजल्ट चेक करते हैं, डिटेंड प्रॉब्लम आती है तो आपको मैं बता दूं कि जो भी बच्चे बैक पेपर का रिजल्ट चेक करते हैं उनको डिटेंड प्रॉब्लम आती है। तो आपको मैं बता दूं आपकी जानकारी के लिए कि अभी बैक पेपर का रिजल्ट नहीं आया है, इसलिए आपके उसमें डिटेंड प्रॉब्लम शो हो रही है। जब भी बैक पेपर का रिजल्ट आएगा मैं आपको बता दूंगा। जब भी कोई रिजल्ट नहीं आता, आप बार बार जाकर चेकआउट करते हैं तो डिटेंड प्रॉब्लम वहां पर शो करेगी। तो अगर आप बैक पेपर के स्टूडेंट हैं तो आपको वेट करना है, जब भी आपका रिजल्ट आएगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो चलिए यहाँ पर नोटिस पर हम चलते हैं, वहीं पर आपको पूरी जानकारी बताते हैं। यहाँ पर बच्चों आप लोग देखेंगे कानपुर सिटी का न्यूज़पेपर उठाकर देख लेना, कानपुर सिटी, और यहाँ पर जो आज की डेट है आप लोग यहाँ पर अच्छे से देख लेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्या बताया गया है कि ABC ID के कारण हजारों छात्रों का परिणाम अटका। क्यों अटका हुआ है, यहाँ पर किसकी गलती है, यहाँ पर देखेंगे। एबीसी का फुल फॉर्म होता है academic bank credit. ABC ID update ना होने के छत्रपति साहू जी महाराज विवि के हजारों छात्रों का परिणाम अटक गया है। यानी कि ABC ID generate ना होने के कारण हजारों छात्रों का जो परिणाम है वो अटक गया है। छात्र विवि के चक्कर काट रहे हैं। कई छात्र ऐसे भी हैं जिनकी ABC ID update है तब भी उनका परिणाम नहीं जारी किया गया है, यानी कि उनका यूनिवर्सिटी की तरफ से परिणाम रोका हुआ है, जिनका ABC ID generate भी है, जारी नहीं किया गया है। कई कॉलेजों ने भी इस संबंध में शिकायत की है। आपको बता दूं कि यूनिवर्सिटी ने भी एक नोटिस निकाला था जिसमें जो भी प्रॉब्लम जिसको आ रही है वो मेल कर सकता है। तो इसमें बच्चों ने यहाँ पर बहुत सारे बच्चों ने मेल भी किया है। अब यहाँ पर और जानकारी देखते हैं नीचे क्या बताई गई है। नीचे बताया गया है कि विवि ने परीक्षा फॉर्म भरने के दौरान ये आदेश जारी किया था कि सभी छात्रों को अपनी ABC ID बनानी होगी। इसमें वेब रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट करने के दौरान जो डाटा अपलोड किया गया था उसे ही भरना था। आईडी जनरेट करने के दौरान छात्रों के आधार कार्ड वाले नंबर पर ही ओटीपी।
आना था। ऐसे में कई छात्र थे जिनके मोबाइल नंबर बदल गए हैं या बंद हो गए हैं। ऐसे में ओटीपी ना आने से इन छात्रों की ABCID बन नहीं पाई थी, उनको यहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है। और साथ ही में यहाँ पर बताया गया कई कॉलेजों ने विवि में शिकायत की है, अगली कक्षा में प्रवेश नहीं ले पा रहे हैं। तो जिनको भी ये प्रॉब्लम थी, मैंने वीडियो बनाया था कि आप ईमेल आईडी कैसे ईमेल आईडी से अपनी जो प्रॉब्लम है वो शिकायत कर सकते हैं और कॉलेजों में जाकर, अपने अपने कॉलेजों में जाकर इसके जो आपका रिजल्ट में शो हो रहा इसको लेकर कॉलेज से शिकायत दर्ज कराइएगा। अगर कॉलेज वाले जल्द शिकायत दर्ज करते हैं, यूनिवर्सिटी तक बात पहुंचाते हैं, तो कॉलेज वालों की जल्दी बात सुनी जाएगी। स्टूडेंटों के हिसाब से कॉलेज वालों की पहली बात सुनी जाएगी, इसलिए अपने कॉलेज में जाकर शिकायत ज़रूर से ज़रूर दर्ज कराएं। जब बाकी जो भी अपडेट आएगी आपको तुरंत वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।